Hello everyone, welcome back to Shape Up Your Life आजकल सब लोग घर पे हैं तो मेरी ही तरह आपको भी फर्माईशें आ रही होंगी कुछ तीखा, चटपटा, कुछ अलग बनाने की क्योंकि सभी को street food खाई काफी दिन भी हो चुके हैं तो चलिए थोड़ी से extra मिनत लगा के अपनों की ये विश भी पूरी कर देते हैं मैं ये चार street foods बना के अपनी family को खिला चुकी हूँ अगर आपने अभी तक नहीं बनाया है तो अब बारी आपकी है तो चलिए देख लेते हैं पहली recipe which is delicious पापड़ी चाट पापड़ी बनाने के साथ मुझे वड़ास भी बनाने हैं तो वड़ा बनाने के लिए ने दो तरह की डाल ली है एक है दूली मूंग की डाल और एक उड़द की डाल दोनों को आपने पूरी राद भर भिगो देना है आधा-धा कप लिया है मैंने आप चाहें तो कोई भी एक डाल का इस्तिमाल भी कर सकते हैं तो पूरी राद भीगोने के बाद या फिर चार से पांच घंटे तक तो आपको भीगोना ही पड़ेगा जब ये फूल जाएगी तो इसको हमने ग्राइंड करना है याद रखें ज़ादा पानी इसमें अड़ ना करें अगर ज़रूरत पड़े तो एक तो चमच आप अड़ कर सकते हैं अधर बाद इसे ड्राय ही ग्राइंड करने की कोशिश करें अगर आप चाहते हैं कि आपके वड़ास बिल्कुल spongy बने, बहुती soft बने, तो ये step आपको follow करना बहुत जरूरी है, इसमें कंजूसी ना करें, तो आप देख सकते हैं डाल कितनी light हो गई है, तो अब ready कर लेते हैं, डो पापड़ी बिनाने के लिए, one cup लिया है मैंने मैदा और one fourth cup लिया है सूजी, अब इसमें डाला है थोड़ा सा salt, और साथ ही डाला है जीरा, आप अजवायन भी यूज़ कर सकते हैं, और दो चम्मच के करीब मैंने यहाँ पर oil डाला है मोयन के लिए, इन चीज़ों को अच्छे से mix करना है, फ्लार को तेल के साथ दबाके mix करें जब तक ही इस तरह से कठा न होने लग जाए, उसके बाद हलका हलका पानी डाल के इसको हम गूंद लेंगे जैसे हम नॉर्मल आटा गूंदे हैं वैसे इसको गूंदना है, पर ख्याल रहे कि यह आटा आपका बहुत ज़दा हाट नहीं होना चाहिए और नहीं बहुत ज़ बिल्कुल अधुरी है, एक लिटर पानी में मैंने 250 ग्राम्स इमली डाली है, मुझे इमली सीर्स के साथ मिली थी, अगर आपको बिना सीर्स के मिल जाए तो बहुत अच्छा, इससे सीर्स को अलग करने में लगने वाला टाइम भी बच जाएगा, दस से बारा मिनट इमली क इसके पहले अपने हाथ अच्छे से वाश कर लें, इससे कंटीनूसली मसलते जाएं और इसके सीर्स और जड़ें अलग करते जाएं, यह स्टैप आपको तभी फॉलो करना पड़ेगा, अगर इमली में सीर्स हैं, अगर सीर्स नहीं हैं तो आप यह स्टैप फॉलो करने से इसको elada में और डिरेक्ट इसको गरइड कर सकते हैं, अभी इसके सारे सीर्स और रूट्स मेंने निकाल दिया है इसको हम ग्राइड कर लें गे और इसके बाद चन्नी की हल्प से इसको फिल्टर कर लेंगे तक इसका सारा वेस्ट अलग हो जाएं फिल्टर करने के बाद बहुती क्लीन पल्प हमारे पास बच जाता है अब इसका तटका रेड़ी करेंगे सबसे पहले कडाई में थोड़ा सा ओयल डाला है और इसके बाद हींग और जीरा डाल दिया है इसके बाद डाल देंगे ये पल्प 15-20 मिनट हम इसको अच्छे से बॉ सालला पावडर siamad Russa ओडर डाला है मैंने यहाँ पे जीरा पावडर डाला है साथी डाल दिया है और साती डाला तुड़ासा बलाग साल्ट मीनट जिसे टेस्ट पापड़ा काफ़ी अच्छा अता है गरम सोलेडर डाला है MRD पावडर डाला है और डाला है और ब्लैक पे तो मैंने पुरी रोटी इसकी बेल ली है, ख्यार रहे ये रोटी बहुत थिन नहीं होनी चाहिए और बहुत थिक भी नहीं होनी चाहिए, किसी कटर की हल्प से आप एक ही साइस की पाप्रियां काट सकते हैं, बेलन की हल्प से आप इसको हल्का सा प्रेस करें, तो इस तरह की पाप्रिया आपके पैस रेडी हो जाएगी, देखिए बहुत थिक भी नहीं है, बहुत थिन भी नहीं है, तो इस तरह से मैं सारी पाप्रियों को एक साथ बेल के साइड रखती जाओंगी, और उसके बाद फोक की हल्प से आपको इसमें होल करने हैं, ताकि ये फूले नहीं, क्यूंकि जो पाप्री फूलने लगेगी, वो क्रिस्पी नहीं बनेगी, तो 20 मिनट के बाद आप देख सकते हैं, चटनी भी तयार हो गई है, पानी कितना सूख चुका है, और काफी थिक हो गई है, तो इतनी ही थिक चटनी हमें चाहिए, आप इसे साइड रखके ठंडा होने दें, तब तक हम फ्राइ कर लेते हैं, वड़ाज और पापड़ियां, तेल गरम हो चुका है, थोड़ा पानी लगाना है हाथों में, और उसके बाद जिस तरह से हम पकॉड़ियां तलते हैं, उसी तरह से हमने वड़ा रेडी कर लेने हैं, तेल बिलकुल गरम होना चाहिए, उसके बाद मीडियम फ्लेम पे इसे फ्राइ करते जाएं, तो यह बा पर फिर से हम इनको एक बर फ्राइ करेंगे, जब तक यह ब्राउन नहीं हो जाते हैं, जब सारे वड़ा प्राय हो जाएं, तो भूड़ा ठंडा होने देना है, उसके बाद इक बटर में पानी डालना है, सॉल डालना है, और सारे वड़ा उसमें डिप कर देने हैं, ताकि अच्छे से सॉफ्ट भी हो जाएं और थोड़े सॉल्टी भी हो जाएं दहीं वड़ास की रेस्पी में पहले भी शेयर कर चुकी हो ने क्योंकि हम पापडी चार पना रहे हैं तो एक बर फिर से शेयर करना बनता था तो अब उसी तेल में हम पापडियां रेडी कर लेंगे तो एक साथ बहुत सारी पापडियां आप तेल में डाल सकते हैं और हाई फ्लेम पेन को फ्राइ कर सकते हैं अगर फोक के साथ आपने अच्छे से इन में होल कर दिये हैं तो कोई पापणी फूलेगी नहीं और फूलनी भी नहीं चाहिए पापणीयां ब्राउन होते जाएं तो इनने बस निकालते जाएं और ठंडा होने दें वड़ाज रेडी है, पापणीयां रेडी है, इमली की चटनी रेडी है आलू मैंने कुछ बॉयल करके रखती हैं और अब रेडी कर लेते हैं ग्रीन चटनी तो पुदीना लिया है, मैंने थोड़ा सा धनिया लिया है, साथ में अद्दक लसन में उसे कोई भी चीज आप डाल सकते हैं मैंने थोड़ा लसन डाला है, मैंने हरी मिर्च डाल दी है, साथ ही डाला है थोड़ा सा आमचूर और सॉल्ट, साथ ही डाल देंगे थोड़ा सा पानी और इसको ग्राइंड कर लेंगे अब मैंने डाल दिया है इसमें प्यास इसको भी एक बार ग्राइंड कर लेंगे और चटनी रेडी हो जाएगी वड़ास को पानी में डिप की होए 15-20 मिनिट हो चुके हैं तो बस इसको हलका हलका प्रेस करके मैं निकालती जा रही हूँ तो आपने देखा कितनी परफेक्ट और क्रिस्पी पापनिया रेडी हुई हैं तो कोई भी प्लेट रेडी करने से पहले जितनी पापनिया आपको उसके लिए चाहिए उसे इमली की चटनी में डिप कर दें और उसके बाद प्लेट लगाएं प्लेट में रखे हैं तीन जीरा पाउडर डाला है तो भी चाना टिक की चाड जिसकी खुश्बू से आप खुश्बू से आप खुद को रोक नहीं पाते हैं उसके लिए मैं चाहिए होंगे बॉयल आलू तो मैंने लिए हैं आपे पाँच बॉयल आलू थोड़ा सा कटा हुआ पुदीना डाला है धन इसके बाद थोड़ा सा दम लगा के आलूओं को मैश कर लें ताकि सारे मसाले भी इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएं इसके बाद कौन फ्लोर या मैदी की जगबा मैं डाल रही हूँ इस पे चावल का आटा तो चावल के आटे से टिकियां बहुत ही क्रिस्पी बनती है जब तक आप टिकियां रेडी कर रहे हैं तब तक आप तेल रखते हैं गरब होने के लिए तो आप इसको तवे की बुप बना सकते हैं अपर किसी पैन में बना सकते हैं तो पैन में ख сразу डाल के इसको बना रही हूँ तक इसकी sides भी अच्छे से पक जाएं तो street food कोई भी हो, काफी heavy होते हैं, तो आप इसे किसी meal की form में यूज करें ना कि snacks की form में, इनको खाने के बाद अगर next meal आप काफी सारा salad खाते हैं तो बहुत ही अच्छी बात होगी, इससे कि ये आपको easily digest भी हो जाएंगे और उतना हाम भी नहीं करेंगे, लेकिन exercise करना कभी आलू की टिकी रेडी हो गई है, बस इसे निकाल लेते हैं, हम पेपर टाल पे, इन टिकीस को आप दही या चक्नी के साथ वैसे भी खा सकते हैं, लेकिन अगर आप चना टिकी चाट खाएंगे तो और भी टेस्टी लगेगी, तो एक पैन में थोड़ा सा मैंने डाला है, और दो लॉंग डाले हैं, आज का पेस्ट डाला है, मैंने साथी में और साथी डाल दिया है, जिंजर गाली का पेस्ट, एक से टेर्ड मिनट तक इसे अच्छे से रोस्ट होने देंगे, उसके बाद ग्राइंड की होई टोमाटर डाल देंगे, आप चाहें तो यहां पे जाना है, और अटलीस दस से बारा मिनट तक इसको अच्छे से भूनने देना है, चाहें थोड़ा सा पानी भी इसमें आड कर लें, ताकि यह सूखे नहीं, अब जितना जादा यह मसाला रोस्ट होगा, उतना ही आपका चना मसाला यमी बनेगा, और उतनी ही टेस्टी इसमें आड करेंगे बॉयल के हुए चना, जो कि मैं अल्रडी बॉयल ककी रखती हूँ, थोड़ा सा पानी डाल के इसको कवर कर देंगे, और 7-8 मिनट तक अच्छे से पकने देंगे, ताकि चना और ग्रेवी आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएं, 7-8 मिनट के बाद जब लिड़ के तो चने बहुत इंचे खुष्षबू दे रहे होंगे, और बहुत अच्य दिख रहे होंगे, उसके बाद पलेट रड़ी कर लेते हैं, दो ठिक याल पावडर, प्लेट में उसके बाद चना ढाल दिये है, थोड़ा सा दही डाल देंगे, शाथी डाल देंगे इ आपको बनाने आती भी है तो एक कड़ाई में थोड़ा सा ओयल डाल के सबसे पहले मैंने गार्लिक डाला है इसमें बारी कटा हुआ उसके बारी कटा हुआ प्यास डाल दिया है साथी डाल देंगे वेज़ेटेबल्स अपनी पसंद की गाजर डाली है बारी कटी हुई साथी साथी डाल देंगे चार्ट मिसाला पाउडर और जीरा पाउडर ब्लैक सॉल्टब्ना ठीट डाला है ठोड़ासा स्टीट फूड में ब्लैक सॉल्ट का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है साथी 1 पकेट 200 großen मेगी ली सकते हैं थोड़ा सा पानी डालेंगे पानी बिल्कुल क पाउडर नहीं पकाना है तो जब तक पनी और शिम्ला मिर्च रेड़ी होई तब तक चीजे रेड़ी हो जाएं तो फ्लेम आफ कर देंगे और उसके बाद रेड़ी करेंगे रोल और रोल रेड़ी करने के लिए जो चपातियां मैंने यहाँ पे ली हैं उन्हें बनाने का तर जो हम use करते हैं और half cup लिया है मैंने मैड़ा, साथी डाला है half teaspoon salt और एक pinch डाला है मैंने baking powder का एक टिपल स्पून डाल दिया है oil का, बस इसका भी हमने dough ready कर लेना है normal जैसे हम चपाती के लिए dough ready करते हैं वैसा ही इसका डो रेडी करना है, आप चाहें तो इसके लिए रेगलोर चपाती का यूज भी कर सकते हैं, लेकिन रोल में बच्चे टॉटिया जादा पसंद करते हैं, जादर टॉटिया जो आपको मिलते हैं, वो मैदे के बने हुए ही मिलते हैं, लेकिन अगर आप होममेड बना रहे हैं, उसमें थोड़ा सा गेहूं का आटा भी आइड कर लें, तो कोई बुरी बात नहीं, रोल में तो अनलिम्टेड वराइटी है, बहुत सारे टेस्ट हैं, स्ट्रीट्स में जाते हैं, तो वहां पे जितने भी स्टॉल्स लगे होते हैं, वहां पे डिफरंट तर तो दोनों तरफ से आपको चपाती को सेक लेना है, आप बटर लगा सकते हैं, होमेर बटर भी लगा सकते हैं, या फिर कोई फ्लेवर बटर आपके पास है, तो वो भी लगा सकते हैं, जैसे कि मैं यहां पे गार्लिक बटर लगा रही हूँ, दोनों तरफ से बटर लगाते ह प्रोसेस चीज या फिर मॉजरेला चीज कोई भी चीज जो आपके पास हो आप यूज कर सकते हैं तो लीजिये मैगी चीज रोल रेडी है आइस स्वेर आपके बच्चे बहुत पसंद करेंगे तो एक बार उन्हें बना के जरूर खिलाइएगा तो चलिए देख लेते हैं फोर्थ एंड लास्ट रेस्पी ड्राय मंचूरियन मंचूरियन बनाने के लिए पत्ता गोबी का यूस्तों मैं करे रही हूँ साथ ही में एक गाजर भी डाल रही हूँ क्रश करके आप चाहें तो अकेली पत्ता गोबी के साथ भी मंचूरियन बना सकते हैं लेकिन इसका जूस हमें निकालना पड़ेगा क्योंकि इसमें बहुत जादा पानी होता है अगर हम पानी नहीं निकालते हैं तो जब हम इनको करेंगे तो यह फट भी सकते हैं तो इसलिए इसका पानी निकालना जूरी है लेकिन इस पानी को वेस्ट ना करें आप इस पानी को पी सकते हैं यह आपके पास हाफ ग्लास ऑफ जूस रिली हो गया है पत्ता गोबी और गाजर के मिक्स्टर में डालें तोड़ा सा सौल कर लेंगे तो सबजियों का एक्स्ट्रा पानी हमने निकाल दिया है साथ इसमें डाल दिया है कौन फ्लार और मैदा तो इनके फटने के अब कोई चांसिस नहीं है अब छोटे छोटे बॉल्स जैसे भी आप रहना चाहें तो इनको बनाके साइड रखते जाएं और इसके गरम होना चाहिए लेकिन इतना गरम नहीं होना चाहिए कि डालते ही बॉल्स ब्राउन हो जाएं और वैसे भी हमें इन्हें लो मीडियम फ्लेम पे फ्राइए करना है ताकि यह अंदर से भी अच्छे से पक जाएं तो लीजिए सभी मंचूरियन बॉल्स फ्राइए हो चुक अदरक डालेंगे बारी कटा हुँग मिर्च, साथ़ ही डाल दि awakening से ऑठे постав całे मिर्च उसकेब अपया बाद से का लिए हम सुल्च, ब्लैक पेपर पाउडर इन सब चीजों को अच्छे से हम mix कर लें इसके बास साथी क्राएं क Cathya मिर्च, शिंमला मिर्च को जाध पकाने की इसमें डाले सारी सॉसे मैं सबसे पहले मैं डाली इसमें टोमैटों केचप साथ ही डाल दिया है रेड चिली पेस्ट आप चाहें तो रेड चिली सॉस भी यूज कर सकते हैं और इसमें डाले लौन बना और 3-4 मिनटे तो पकने रेंगे क्योंकि हम dry manchurian बना रहे हैं तो हमें gravy की ज़रूरत नहीं है अगर आपसे पानी ज़ादा डल जाए तो आप इसको थिक भी कर सकते हैं एक चमच कॉन्फोर में थोड़ा सा पानी डालें उसका paste बना के उसमें add कर दें तो immediately आपकी gravy थिक हो जाएगी तो आप देख सकते हैं texture तो dry manchurian के लिए यही चीज हमें चाहिए होती है उसके बाद हम इसमें डाल देंगे manchurian balls और gravy को manchurian balls के साथ अच्छे से हम coach कर देंगे ताथी garnish के लिए दबारा फिर से डाल देंगे हरा प्याज तो लेजिए yummy dry manchurian ready है हमने तो enjoy कर लिया अब आप भी enjoy करें और मैं मि हुआ हुआ है